स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं directorate of education GNCT of Delhi की worksheet no 44 के बारे में, जो साइंस की है, class 8 की, और आज की डेट है 30/12/2021। यहाँ पर बच्चों आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इस worksheet को प्रारंभ करने से पहले बच्चों बता दूँ कि आप सभी डेली और वीकली बहुत सारे प्राइसेस को जीत सकते हो। बस उसके लिए आपको इतना करना होता है कि वीडियो करना होता है लाइक, चैनल को कर लेना होता है बेटा subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए क्या करना होता है, कमेंट करना होता है और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना होता है। अगर आप ऐसा करते हो तो आप में से कोई 3 लक्की विनर होते हैं जो हमारे डेली विनर बनते हैं। जो बच्चा ये काम पूरे वीक करता है वो वीकली विनर बनता है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है, ठीक है, फोर्स एंड प्रेशर। क्या कहा गया इसमें, we have learn the force applied on a object in the same direction at one another, we specified the direction of force act. ठीक है, कहने का मतलब है जब कोई भी फोर्स सेम डायरेक्शन में लगता है तो हम उस फोर्स को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। A force applied on a object changes speeds. अगर कोई फोर्स अप्लाइड होता है ऑब्जेक्ट में तो उसकी स्पीड चेंज हो जाती है। If the force is, uh, applied, uh, is in the direction of motion, अगर फोर्स अप्लाई करा जाए डायरेक्शन ऑफ मोशन में तो उसकी स्पीड ऑब्जेक्ट की बढ़ जाएगी। अगर उसके अपोजिट पर क्या करा जाता है, डायरेक्शन ऑफ मोशन के अपोजिट में कोई फोर्स लगाया जाता है तो उसका रिजल्टेंट जो होता है वो डिक्रीज हो जाता है। कहने का मतलब ये है कि अगर एक कार, एक पहिया है बेटा, वो इधर की ओर मूव कर रहा है, ठीक है, और अगर हम भी फोर्स इधर की ओर लगा देते हैं तो इसकी स्पीड क्या होती है, तेज़ हो जाती है। पर अगर यही पहिया इधर की ओर मूव कर रहा है और हम क्या करते हैं, ठीक है, इस साइड पहिया मूव कर रहा है, पर अगर हम फोर्स इधर से लगा दें तो क्या हो जाएगी, इसकी स्पीड धीरे हो जाएगी या तो ये रुक जाएगा। इसके बाद for example a goalkeeper dives and jump save the goal. ठीक है, एक गोलकीपर है, डाइव करता है और जंप करता है और सेव करने की कोशिश करता है गोल को। क्या करता है वो, फोर्स अप्लाइड करता है या तो उसको रोकने के लिए या उसे डिफ्लेक्ट करने के लिए उस बॉल को, ठीक है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें कि एक टायर जो मूव कर रहा है किसी डायरेक्शन में फास्ट करने के लिए हम उसे क्या करते हैं, पीछे से पुश करते रहते हैं जिससे वो और तेज क्या हो, मूव करता रहे। आगे देखिए क्या बोला गया, हमसे बोला गया change in either the speed of a motion, ठीक है, duration of time, both are described in state of motion. ठीक है, आगे देखिए क्या दिया गया, इसमें दिया गया है there are also situation in which object. तो बेटा आगे क्या दिया गया है, subject are not free to move, for example pressing a lamp of डब। जब हम क्या करते हैं, किसी आटे को हम प्रेस करते हैं हैंड से और उसके बाद उस पर रोल करते हैं, ठीक है, बॉल की तरह, तो वो चपाती मेक कर देती है। Application of force in case lead the changes shape of object. आगे देखिए क्या बोला गया है, आगे बोला गया है give answer the following. Question number 1 क्या है, give two example of the situation in which there change in state of motion due to, ठीक है, तो दो एग्जाम्पल आपको देने हैं, तो बेटा आप दो एग्जाम्पल कौन से दे दोगे, आप ये दोनों पूरे के पूरे लिख देना, ठीक है, ये एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, आंसर नंबर वन बन जाएगा आपका। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, हमसे बोला गया है state the effect of motion, ठीक है, किस तरीके का यहाँ इफेक्ट ऑफ मोशन है ये बताना है। जैसे sequence a piece of lemon, ठीक है, अगर हम किसी लेमन के पीस को हम क्या करते हैं, निचोड़ते हैं, तो वो क्या है, शेप चेंज करता है। क्या करता है बेटा, चेंज इन शेप है। क्या है, चेंज इन शेप है ये। इसके बाद क्या है, जब बैट्समैन हिट करता है बॉल को तो ये क्या होता है, चेंज इन डायरेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, चेंज इन डायरेक्शन, ठीक, चेंज इन डायरेक्शन। इसके बाद क्या, अगर कोई कार स्टॉप हो जाए ब्रेक लगाते ही, तो वो कौन सा फोर्स हो गया बेटा, वो हो जाएगा चेंज इन स्पीड। तीसरा कौन सा है, चेंज इन स्पीड। इसके बाद क्या है, अब blacksmith hammer piece of, ये कौन सा हो जाएगा, तो ये हो जाता है बेटा चेंज इन शेप, ठीक। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया इसमें बोला गया है टू एग्जाम्पल हमको देने हैं, ठीक है, अपने आसपास से जो फोर्स को चेंज करते हुए और स्टेट ऑफ मोशन को चेंज करते हुए दिखाए। तो बेटा इसका आंसर वन ए बी और सी आप लिख दीजिएगा, ठीक है, इसका आंसर। तो ये क्या हो जाएगा, आंसर नंबर थ्री में आ जाएगा, ठीक है, दो एग्जाम्पल। इसके बाद क्या होगा, अगर हम क्या है किसी फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में कोई फोर्स अप्लाइड कर दें मूविंग ऑब्जेक्ट के अपोजिट डायरेक्शन में, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, आप यहाँ से लिखिएगा यहाँ तक, ये आंसर नंबर फोर हो जाएगा। आगे आपकी worksheet क्या होती है बेटा, यही होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।